पर मैं हूं रोहित वैदवान, है हैशटैग बच्चा पार्टी और कुल मिलाकर हम सब adhyayanmantra. तो ढेर सारी शुभकामनाएं आपको इस नए वर्ष की। 20 से 21 की ओर बढ़ रहे हैं, कुछ नए कदम आपकी तरक्की में बढ़े और उस तरक्की में नए कदमों को बढ़ाने के लिए हम लाए हैं adhyayanmantra के साथ आपको नए पांच कोर्स। और जो है पांच कोर्स में सबसे पहले जो लॉन्च हो रहा है वो है सुपर टेट का परचम। और सुपर टेट का परचम होगा वो परचम जिसमें आज तक की सबसे बड़ी फैकल्टी टीम मिलेगी आपको adhyayanmantra की तरफ से। उसके बाद आपको मिल रहा है यूपी टेट, जिसमें आप देखेंगे paper one, paper two, paper two जिसमें आप एसएसटी और साथ साथ में साइंस भी देखेंगे। इसके साथ आपको मिल रहा है राजस्थान का सबसे बड़ा गौरव एग्जाम जिसका नाम है रीट जीत। तो रीट जीत में आप देखेंगे इन तीनों सेक्शन को जो आपको मिलेंगे। इसके साथ साथ इसमें एक नई एंट्री और शुरू हो रही है जो है उत्तर प्रदेश का नया एग्जाम, प्रवक्ता एग्जाम जिसका नाम है जीआईसी। जीआईसी के साथ आप देखेंगे क्या है गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, जिसमें आपको ये ये सब्जेक्ट मिलेंगे यहाँ, जिसमें आपको इसका जनरल पेपर साथ साथ में इसका क्या मिलेगा सब्जेक्ट। लेकिन एक और बड़ा एग्जाम जिसका नाम है यूजीसी, तो हम लॉन्च कर रहे हैं इस बार अपना नया एग्जाम जो है यूजीसी नेट का जनरल पेपर, और पहली बार इंट्रोड्यूस कर रहे हैं हम इसमें साथ आपके लिए सब्जेक्ट। तो बने रहिएगा adhyayanmantra के साथ। और इनकी फीस की जानने के लिए आप देख सकते हैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स, जहां पर आपकी इसकी फीस अवेलेबल होगी। लेकिन सवाल बनता है कि आपको ये सारे कोर्स मिलेंगे कहां, तो इसको सारे कोर्स को कनेक्ट करने के लिए हमने दिया है आपको adhyayanmantra कनेक्टेड है, जो आपको मिलेगा प्ले स्टोर पर और साथ साथ में ये मिलेगा आपको वेब पोर्टल पर। इसका मतलब आप मोबाइल पर भी पढ़ सकते हैं और साथ साथ पर लैपटॉप पर भी। सारी वीडियो आपकी डाउनलोडेबल होगी। तो बने रहिएगा adhyayanmantra के साथ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार और एक बार फिर नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं।
हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय हिंद। मैं Kaushal Sir आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं adhyayanmantra के यूट्यूब चैनल पर। तो भाई जो भी है स्टूडेंट लाइव कमेंट सेक्शन में करिए कमेंट। और आज हम लोग फिर से बहुत बढ़िया लेवल के क्वेश्चंस करने वाले हैं। लेकिन लास्ट क्लास में बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए थे कि सर जी आप जो क्वेश्चंस लेकर के आ रहे हो वो टॉपिक वाइज ना ला करके मिक्स क्वेश्चन ही लेकर के आए। तो आज मैं जो भी क्वेश्चंस लेकर के आया हूं वो आपके हैं मिक्स्ड क्वेश्चंस, ठीक है भाई। तो सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है and very good afternoon to all of you, ठीक है भाई। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि जो लोग कहते हैं कि नोटिफिकेशन नहीं आता है तो भैया बिना बेल आइकन के आपका नोटिफिकेशन नहीं आएगा, ठीक है ना। चलिए भाई, तो आज का पहला सवाल हम लोग देखते हैं आपके स्क्रीन पर, बताइए क्या होगा इसका सही जवाब, ठीक है भाई। चलिएगा, जय हिंद, जय हिंद, ठीक है भाई। तो जय हिंद टू ऑल ऑफ यू, जय हिंद, जय भारत। चलिए भाई, तो आज का पहला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। तो आज का पहला सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा, पढ़ेंगे क्या होगा सही जवाब। What is the apparatus used to locate a submerged object. अगर कोई ऑब्जेक्ट पानी के अंदर दबा हुआ है और अगर आप उसको खोजना चाहते हो, उसका पता लगाना चाहते हो, तो किसका आप लोग यूज करोगे? सोनार का, रडार का, या क्वेशर का, या फिर पल्सर का?
भाई सबके कमेंट मुझे दिख रहे हैं, ये रोने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है, सबके कमेंट दिख रहे हैं, लेकिन आज यानी अब जो हमारी क्लासेस चल रही हैं, अब जो हमारी क्लासेस चल रही हैं, यहां पर हम लोग बिल्कुल भी कोई भी कमेंट नहीं पढ़ेंगे प्लीज, ठीक है ना। हाँ, तो जल्दी से बताइएगा सही आंसर होगा क्या, जल्दी से बताएं क्या होगा सही जवाब। तो भाई देखो सुनो, अगर पानी के अंदर ये मान लीजिए पानी है और पानी के अंदर अगर मान लीजिए ये कोई पानी के अंदर कोई चीज डूबी हुई है, तो हम लोग सोनार का यूज करते हैं। जो पानी के जहाज होते हैं उनमें भी सोनार होता है, और सोनार क्या करता है, इसमें से एक रे जाती है, टकराने के बाद में ऊपर आ जाती है, ठीक है ना। तो जैसे रे टकराने के बाद में ऊपर आती है, सबसे पहली बात यह है आंसर होगा इसका सोनार सही। सबसे पहली बात तो है कि इसका आंसर होगा सोनार। और सोनार इसका आंसर क्यों होगा, क्योंकि जो सोनार है वह रिफ्लेक्शन ऑफ, ये जो आपका सोनार है ये काम करता है आपका रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव पर ये काम करता है, यह ध्वनि तरंगों के परावर्तन पर काम करता है, यह ध्वनि तरंगों के परावर्तन पर काम करता है, ठीक है भाई। तो अगर पानी के अंदर कोई भी चीज डूबी हुई है और आप उसका पता लगाना चाहते हैं तो आप लोग यूज करोगे सोनार। और अगर कोई चीज हवा में है, अगर कोई चीज हवा में है, अगर किसी दुश्मन कंट्री का हेलीकॉप्टर हमारे कंट्रोल में आ रहा है, हमारे कंट्री में आ रहा है, तो फिर हम लोग यूज करेंगे रडार का, ठीक है ना। तो रडार का यूज करते हैं हवा में या स्पेस में किसी भी ऑब्जेक्ट का पता लगाने के लिए। और अगर पानी के अंदर कोई भी चीज है तो उसका यूज हम करते हैं, उसका यूज हम लोग करते हैं किसका, रडार का। रडार का यूज करेंगे स्पेस में। और पानी के अंदर अगर कोई चीज है दबी हुई है ओशियन में या सी में, तो फिर हम यूज करेंगे सोनार का। तो भैया इसका जो सही जवाब है, इसका है सही जवाब, और वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सोनार। इसका सही जवाब है आपका सोनार। चलिए बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। आज का नया सवाल, सवाल नंबर दो, देखिए क्या होगा सही जवाब इसका। नया सवाल है आपका, the clear night are colder than cloudy night because of. जो आपकी स्वच्छ रात होती है वह ठंडी होती है, लेकिन बादलों वाली जो रात है वह आपकी गर्म होती है, ठीक है ना। तो भैया वो किस सिद्धांत, वो किसकी वजह से होती है? कंडक्ट, कंडक्टर की वजह से, कंडक्टर नहीं है, ये है आपका कंडक्शन, ये आपका कंडक्शन है। कंडक्शन का मतलब है कि वह आपका चालन विधि की वजह से होती है, वह आपका चालन विधि की वजह से होती है, या फिर रेडिएशन, रेडिएशन को हिंदी में बोले तो क्या वह विकिरण की वजह से होती है, या फिर वह डिफ्यूजन, डिफ्यूजन का मतलब हिंदी में डिफ्यूजन, ठीक है ना, और इंसुलेशन, इंसुलेशन और डिफ्यूजन हिंदी आप लोग जानते हो। डिफ्यूजन का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज का स्राव होना, ठीक है ना, बहना, एक जगह से दूसरी जगह पर फ्लो करना। तो जल्दी से बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। जो आपकी क्लियर नाइट होती है वह आपकी ठंडी होती है बादलों वाली रात से क्यों? जल्दी से बताइएगा सही जवाब, जल्दी से बताएं सही जवाब किसकी वजह से वह होती है।
ठीक है भाई, जरा ध्यान से देखिएगा। देखो ये अर्थ है, ठीक है ना। अगर आपकी क्लियर नाइट है, प्लीज मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों और पढ़े लिखे लोगों, जरा ध्यान से सुनने की कोशिश करेंगे। अगर क्लियर नाइट है, रेडिएशन आएगा और रेडिएशन जाएगा, इसमें कोई भी रुकावट नहीं होगी, इसमें कोई भी रुकावट नहीं होगी। ये बात है क्लियर नाइट की, ठीक है भाई। लेकिन अगर बादल हो रहे हैं तो बादल होने का मतलब क्या है कि अर्थ के चारों तरफ जो हमारा एटमॉस्फेयर है वो एक कवर्ड हो जाता है। जब ये क्लाउड से कवर्ड हो जाएगा तो रेडिएशन आएंगे लेकिन उनका रिफ्लेक्शन नहीं हो पाएगा। जो टेम्परेचर अर्थ का है वो यहीं पर रहेगा, इसलिए अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है वो हो जाएगा गर्म। और इस प्रक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं? रेडिएशन। इस प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे? रेडिएशन। मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही? <coughs> हाँ जी, मेरी बात समझ में आ रही है। तो भैया जो क्लियर नाइट होती है वहां पर कोई भी लेयर अर्थ के एटमॉस्फेयर में नहीं होती है, इसलिए वो ठंडी होती है, क्योंकि जो रेज आती हैं वही चले जाती हैं। अकॉर्डिंग टू किरचॉफ्स लॉ, जो रेज आएंगी वह वापस चली जाएंगी, लेकिन जो क्लाउडी नाइट होगी उसके चारों तरफ एक लेयर आ जाएगी जिससे अर्थ का टेम्परेचर लौट के वापस अर्थ पर ही आ जाएगा। इसको ग्लोबल वार्मिंग भी बोलते हैं, अगर आपके ज्योग्राफी वाले सर ने बढ़िया से बताया होगा तो। ठीक है भाई, मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? चिन्नी स्लो नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि आपका चल रहा है रिवीजन, ठीक है भैया। तो सही है आंसर आपका, सही आंसर क्या है आपका? सही आंसर है आपका रेडिएशन। समझ में आ रही होगी, समझ में आ रही होगी, बहुत बढ़िया। चलिए भाई अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। भाई मुझे बहुत ज्यादा तेज पढ़ाने की बिल्कुल भी हैबिट नहीं है, तो प्लीज कॉम्प्रोमाइज करेंगे, और बहुत ज्यादा धीमे भी मैं नहीं पढ़ा रहा हूं, ठीक है ना। हाँ, the longitudinal waves can download travel through, जो अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं वह किस माध्यम में प्रवाह नहीं कर सकती हैं? यानी वो वैक्यूम यानी कि निर्वात में गमन नहीं कर सकती हैं, या फिर वह ठोस में गमन नहीं कर सकती हैं, या फिर वह द्रव में गमन नहीं कर सकती हैं, या फिर वह गैस में गमन नहीं कर सकती। कौन सा ऑप्शन होगा आपका सही, जल्दी से बताइए। आ, दीपिका जी, किरचॉफ्स लॉ या न्यूटन्स कूलिंग लॉ, दो नियम यहां पर लगते हैं, लेकिन अगर ऑप्शन आता है तो आप किरचॉफ का नियम पर टिक लगाएंगे। अरे भैया क्लाउड में ठंड कहां लगती है, गर्मी हो जाती है, बाद में टेम्परेचर बढ़ जाता है। हाँ जी जल्दी से बताइएगा। अच्छा ये बात मैं आपको कई बार बता चुका हूं, अगर मान लो आप अपने दोस्त के साथ में वैक्यूम में जाते हो, अगर मान लीजिए आप, ये आपका दोस्त है, ठीक है भाई, ये आपका दोस्त है, आप अपने दोस्त के साथ में वैक्यूम में जाते हो और ये आप हैं, ये आपका कान है भाई, बात समझ में आ रही है? ये आपका कान है और आप अपने दोस्त के साथ में जा रहे हो और अगर ये आपको आवाज लगाता है, और वो कौन सी आवाज है, फिल्मों गाने वाली बादल, ठीक है ना, और ये इसको आवाज लगाती है बादल बादल बादल, और बादल अपनी आवाज को नहीं सुनता है, बादल नहीं सुन पाता है। बादल इसलिए नहीं सुन पाएगा क्योंकि ये स्पेस में है, क्योंकि ये कहां पर है, वैक्यूम में है। तो वैक्यूम में आपकी जो साउंड है वह ट्रेवल नहीं करती है। तो इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर वन। क्लियर है बात? चलिए भाई नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर। अच्छा, इसका एक रीजन और है कि जो आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेव होती हैं ये हमेशा मीडियम में ही कवरिंग करती हैं, ये इनके लिए माध्यम होना ही चाहिए, माध्यम होगा तभी ये ट्रेवल करती हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? चलिए भाई अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर, अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। अरे बादल वाला गाना सुना है जिसमें हीरोइन आवाज लगाती है बादल बादल, और फिर इको करके आती है, पहाड़ों से आवाज भी आती है, वो बात थी, ठीक है ना। चलिए नया सवाल, What is the reason for twinkling of star? Twinkle समझते हो? ट्विंकल का मतलब होता है चमकना, ठीक है भाई। तो क्या होगा, तारों के चमकने का कारण होता है one ABCD, A B C D, ABCD बताइए क्या होगा? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन या वायुमंडलीय परावर्तन या फिर वायुमंडलीय अपवर्तन। जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब, जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब। भैया बताओ, जल्दी से बताओ, थोड़ा सा एक्टिव रहो पढ़े लिखे लोगों, थोड़ा सा एक्टिव रहो, एनर्जेटिक। समझ में आ रही है बात? पूर्ण आंतरिक परावर्तन आ रहा है इसका आंसर, बहुत बढ़िया, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। कुछ लोग A B A B A B answer दे रहे हैं, डी भी आंसर आ रहा है। चलिए मैं देखता हूं किसका है सही जवाब। बहुत ही फास्ट आ रहे हैं आप लोगों के कमेंट, और सही जवाब मुझे अभी सत्यदास, पता नहीं क्या नाम था इनका, सही था। चलिए भाई, तो इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर डी, सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर डी। देखिएगा, अगर ये आपका अर्थ है, ये आपका अर्थ है, तो यहां पर क्या है, बहुत सारे लेयर्स हैं, बहुत सारे लेयर्स हैं, और हर एक लेयर का जो टेम्परेचर है वह अलग अलग होता है, और यहां पर है ये आपके स्टार, ठीक है भाई। अब आप यहां पर खड़े हो, आप यहां पर खड़े हो या खड़ी हो, तो आप यहां से जब इस स्टार को देखते हो तो यहां पर मीडियम बदलता है, और जहां पर पढ़े लिखे लोगों, जहां पर आपका मीडियम बदलता है उसको हम लोग बोलते हैं रिफ्रैक्शन। क्या बोलते हैं? रिफ्रैक्शन। क्या बोलते हैं? जहां पर मीडियम बदलता है उसको हम लोग बोलते हैं रिफ्रैक्शन। इसलिए आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रिफ्रैक्शन।
मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं? ठीक है भाई, तो जो आपका रिफ्रैक्शन होता है इसमें आपका मीडियम चेंज हो जाता है, मीडियम होगा चेंज तो रंग होगा चेंज, और रंग होगा चेंज तो आपका जो स्टार है वो ऐसे करते हुए चमकता हुआ नजर आएगा। मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं? यस। चलिए भाई नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा, पढ़ेंगे और बहुत ही शानदार सा है ये सवाल। Therm is the unit of, ये आपके लिए बिल्कुल नया सवाल होगा। अगर आपसे बोला जाए कि थर्म जो है वह किसका मात्रक होता है, शक्ति का मात्रक होता है या फिर ऊष्मा का मात्रक होता है या फिर प्रकाश का मात्रक होता है या फिर दूरी का होता है ये मात्रक। Therm is the unit of, जल्दी से बताइएगा। Therm is the unit of, therm जो होता है वह किसका मात्रक होता है, जल्दी से देंगे मुझे आंसर। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बी आंसर, बी आंसर, बहुत बढ़िया, शानदार, शानदार, बहुत ही शानदार। भाई ये हीट है, हर्ट नहीं है। कुछ लोग हर्ट लिख रहे हैं, हर्ट नहीं, ये दिल का मात्रक नहीं है, ये है ऊष्मा का मात्रक, हार्ट नहीं है, हीट होगा, हीट वाला ये, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। तो सही आंसर आपका क्या होगा, वी। और आपने देखा भी, पढ़े लिखे लोगों, आपने देखा होगा थर्मल एनर्जी, आपने पढ़ा है ना थर्मल एनर्जी, तो थर्मल एनर्जी से मेरा मतलब क्या होता है, ऊष्मीय ऊर्जा। थर्मल एनर्जी का मतलब क्या होता है, ऊष्मीय ऊर्जा। तो जो आपकी ऊष्मीय ऊर्जा होती है, जो आपकी थर्मल एनर्जी होती है, वहां पर हम जो यूनिट को रिप्रेजेंट करते हैं वहां से आपकी हीट की एनर्जी आती है, थर्म। यस, तो आपका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका बी, ठीक है भाई, हीट है ये, ठीक है ना। चलिए नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। Spectacles used to view three D movies. तो अभी आपने देखा होगा अजय देवगन की एक मूवी आई थी जो कि हिंदुस्तान की पहली थ्री डी मूवी थी। थ्री डी मूवी जो है वह अजय देवगन, ठीक है भाई, अजय देवगन की ये पहली मूवी अभी आई थी कुछ दिन पहले, और इंडिया में रिलीज होने वाली पहली थ्री डी मूवी थी जिसमें डायरेक्टर उनकी वाइफ थी, ठीक है ना, डीडीएलजे वाली जो हीरोइन थी, ठीक है ना, तो उनकी वाइफ जो है वो इसकी डायरेक्टर थी। और उस पिक्चर का भी नाम आप लोगों को पता होना चाहिए, करंट अफेयर का सवाल है। तो बताओ थ्री डी मूवी देखने के लिए कॉनकेव, कॉन्वेक्स, पोलराइड या फिर बाईफोकल। हिंदी में लिख देता हूं, अवतल, उत्तल या फिर पोलराइड। पोलराइड को हम क्या बोलेंगे, पोलराइड को पोलराइड ही बोलेंगे भाई, इतना हिंदी की हिंदी नहीं करेंगे हम। पोलराइड या फिर द्विफोकस। बताइए क्या होगा इसका सही जवाब, क्या होगा इसका सही जवाब, क्या होगा इसका सही जवाब? हाँ भाई जल्दी से देंगे सही जवाब। अब भैया कौन सी पिक्चर थी, उसका नाम भी शिवा है भाई, मुझे नहीं पता कौन सी पिक्चर थी, बट हाँ भाई, B answer, D answer, C answer, बहुत बढ़िया। तो भैया सही जो आंसर है वो होगा आपका पोलराइड। तो जब ये पिक्चर हम लोग देखने जाएंगे, जब हम थ्री डी मूवीज देखते हैं तो भैया पोलराइड लेंस का हम लोग यूज करते हैं, ठीक है भाई। तो ये बहुत ही शानदार सा है सवाल, आप लोग यहां पर देखते रहेंगे, ठीक है ना। चलिए अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर, अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर, अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। भाई क्लास को लाइक शेयर करना ना भूलें, लाइक क्लास को लाइक करना ना। Yes Tanaji absolutely right, Arpita Gupta बहुत बढ़िया। तानाजी वाली जो मूवी थी बिल्कुल मुझे भी ध्यान आ गया। तानाजी जो मूवी थी, अनसन मूवी जो थी, वह पहली थ्री डी मूवी थी। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल यह है आपका सही जवाब, ठीक है भाई। चलिए नया question, the weakest of fundamental force is, जो हमारे यूनिवर्स में, अरे भैया शोले थ्री डी नहीं थी ज्योति जी, शोले जो है वो थ्री डी नहीं थी। ऑप्शन नंबर ए है आपका ग्रेविटेशनल फोर्स, बी है आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, सी है आपका मैग्नेटोस्टैटिक फोर्स, या फिर डी है आपका न्यूक्लियर फोर्स। सबसे कमजोर बल कौन सा होता है? सबसे कमजोर बल कौन सा होता है? चलो बताओ जल्दी से, सबसे कमजोर बल कौन सा होता है? Weakest force in the world, in the universe. बहुत बढ़िया। तो भैया अगर आपसे पूछा जाएगा सबसे कमजोर, तो सबसे कमजोर होता है आपका ग्रेविटेशनल। और बहुत ही खुशी की बात यह है कि आपकी तैयारी बहुत ही है जवाब, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बढ़िया, क्योंकि आपके आंसर्स आ रहे हैं बहुत ही बढ़िया, और जिन लोगों के आंसर आ रहे हैं गलत वो अपने आप को करेंगे बिल्कुल सही, ठीक है भाई। तो सबसे वीकेस्ट फोर्स की बात आएगी, अगर सबसे वीकेस्ट फोर्स की बात आएगी तो आपका ऑप्शन आएगा ए करेक्ट। और अगर सबसे स्ट्रांग की बात आएगी, अगर दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स आएगा तो वो आपका आंसर होगा न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है भाई। और एक और बात सुनेंगे, जो स्ट्रॉन्गेस्ट होता है ये सबसे शॉर्ट रेंज का फोर्स होता है, सबसे शॉर्ट रेंज, शॉर्ट रेंज समझते हो, 10 की पावर माइनस के 15 मीटर की रेंज में ये लगता है, यानी कि एक फर्मी की रेंज में ये लगता है। और जो आपके ग्रेविटेशनल फोर्स होते हैं ये आपके प्लैनेट्स के बीच में लगते हैं, ये आपके ग्रहों के बीच में लगते हैं। और पढ़े लिखे लोगों, ग्रह जो होते हैं वो काफी दूर दूर होते हैं, इनके बीच की डिस्टेंस बहुत ज्यादा होती है, इसलिए इनको हम लॉन्ग रेंज फोर्स भी बोलते हैं, इसलिए इनको हम लॉन्ग रेंज फोर्स भी बोलते हैं। तो दुनिया का सबसे लॉन्ग रेंज सबसे वीकेस्ट होगा, इसलिए सवाल का जवाब है ऑप्शन ए। दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स होगा आपका न्यूक्लियर फोर्स, जो कि आपका एक फर्मी यानी कि आपका 10 की पावर माइनस के 15 की रेंज में लगता है। और ये आपका सिर्फ proton proton, proton neutron, neutron neutron और न्यूट्रॉन प्रोटॉन के बीच में ही लगता है, यह बात भी है।
बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? अगर आपसे यह सवाल पूछ लिया जाए कि यहां पर जो स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है वो किन किन के बीच में लगेगा, तो proton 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 neutron neutron proton neutron proton, ठीक है ना। चलिए भाई नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। चलिए नया सवाल देखिएगा, सवाल क्या है? Who invented the safety razor? Safety razor समझते हो? हाँ, सेफ्टी रेजर तो जानते हैं सर, हिंदी में नहीं है क्या? अरे नेहा ज्योति कोमल सिंह, बहुत बड़ा नाम है आपका, और हनुमान जी लगे हुए हैं आपकी डीपी पर, बहुत ही बढ़िया शानदार बात है ये। लेकिन इस हिंदी की भी हिंदी क्या होती है भाई? अरे हिंदी की हिंदी ना होती है, हिंदी की भी हिंदी नहीं होती है नेहा जी, प्लीज समझने की कोशिश करो। तो हु इन्वेंटेड सेफ्टी रेजर, ये टीवी पर प्रचार भी आता है, देखिए और खरीदिए अपना क्या जिलेट कार्ड, ऐसे करके टीवी प्रचार भी आता है भाई। तो टीवी के प्रचार का सही यूज करेंगे आप, इसलिए सही जवाब है इसका जिलेट कार्ड, सिर्फ पंद्रह रुपए में, और <laughs> ऐसे ही बोलते हैं तीन बार यूज कर सकते हैं इसको, है कि नहीं? चलिए भाई मेरी बात समझ में आ रही है? जिलेट कार्ड यूज करिएगा तीन बार पांच रुपए में। चलिए भाई, तो ऑप्शन है इसका सी, जो जिलेट वाली जो कंपनी है उसने सबसे पहले सेफ्टी रेजर का इन्वेंशन किया है, इसलिए यह है आपका सही जवाब। क्लियर? चलिए भाई नया सवाल, नया सवाल। तो भैया टीवी के ऐड हमें सिखाते हैं बहुत अच्छी साइंस। अगर आपको रियल साइंस सीखनी है विद प्रैक्टिकल तो टीवी में ऐड देखना ना भूलें। टीवी के ऐड हमें बहुत सी साइंस सिखाते हैं। समझ में आ रही है बात? सर जी अठारह रुपए का आता है, अरे वो दुकानदार ठग रहा होगा तीन रुपए। चलिए भाई कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। The number of image in between two parallel mirrors, दो समांतर दर्पणों के बीच बनने वाले प्रतिबिंबों की जो संख्या है वह क्या होती है? इनफाइनाइट, यानी कि बोले तो अनंत। फाइनाइट मतलब परिमित, यानी कि कोई भी संख्या हो सकती है, या फिर जीरो या फिर एक। बताओ क्या होगा इसका सही जवाब? हाँ भाई क्या होगा इसका सही जवाब? Number of image between two parallel immerse mirrors. हाँ जी इनफाइनाइट, बहुत बढ़िया। सैलून, सैलून, और इसका नाम भी होता है कपिल सैलून। भाई कपिल किसी का नाम तो नहीं है, Kapil salon, Kapil unisex salon, ठीक है ना। और यहां पर आप लोग आ, बहुत ही सस्ते में अपना सेविंग वेविंग करा सकते हो, ठीक है भाई। और कटिंग कराने के बाद में ब्लीच की बोलने वाले जो बार्बर होते हैं उनके पास बिल्कुल ना जाएं, ठीक है। चलिए तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इनफाइनाइट।
अगर आपका ये इमेज है, ये भी आपका मिरर है, और इनके बीच में आप लोग अगर कटिंग कराने के लिए अगर आप बैठ गए हो, यहाँ चेयर पर बैठा दिया आपको, और ये भाई साहब पीछे वाले भाई साहब हैं जो खड़े होके कैंची वैंची लेकर के यहाँ आराम से और आप बैठे हो, तो जब आप इसको देखते हो तो यहाँ पर आपको इनफाइनाइट नंबर ऑफ इमेज दिखते हैं, इनफाइनाइट, ठीक है ना। इसके लिए फॉर्मूला भी मैंने आपको बताया था, number of image equals to 360 upon theta. लेकिन दो पैरेलल जो लाइन होती है, पैरेलल लाइंस के बीच का जो एंगल है वह आपका जीरो डिग्री होता है, और जब यहां पर आप रखोगे जीरो और किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड, ये 360 है भाई, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, इनफाइनाइट। इसलिए सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। चलिए भाई अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। कपिल के पास जाना है भाई, ठीक है भाई। चलो नया सवाल है इको, ये ईचो, ईचो नहीं है, ये है आपका इको, ठीक है ना, ये है आपका इको इज ड्यू टू, ये भी वही सवाल आ गया। पिक्चरों में हीरोइन यहां पर खड़ी है, पिक्चरों में ये वाली है वही हीरोइन, और इस ये जो हीरोइन है, ये जो हीरोइन है ये आवाज दे रही है, ये आवाज दे रही है भाई, और ये आवाज क्या देती है, बादल बादल बादल, ऐसे करके पिक्चर गाने में भी आवाज आती है ना भाई। और ये यहां पर पहाड़ वगैरह भी है, ये यहां पर पहाड़ वगैरह भी है, और जैसे ये आवाज देती है, आवाज लौट के भी आती है, उसी को हम लोग बोलते हैं इको, यानी कि प्रतिध्वनि। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिध्वनि। तो ये किसके कारण हो रही है, reflection of sound wave, refraction of sound wave, both A and B, या कोई नहीं। जल्दी से बताओ क्या होगा इसका सही जवाब। तो अगर ये हीरोइन किसी को देती है आवाज, तो आवाज वापस आएगी किसके कारण, तो भैया जाके वापस आने को ही, अगर जाके वापस आने को ही फिजिक्स में बोलते हैं रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्शन। तो रिफ्लेक्शन आपका हो रहा है पहले वाले ऑप्शन में, इसलिए सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। सही जवाब होगा आपका option number A, reflection of sound wave, ध्वनि तरंगों का परावर्तन। ठीक है भाई, चलिए, तो वो टकरा के पहाड़ों से आवाज आती है। नया सवाल क्लियर है ये? यस सर, आपका सही जवाब होगा option number A, reflection of sound wave. नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है भाई, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। तो नया सवाल है आपका, device which convert electric energy को मैकेनिकल एनर्जी में, वह उपकरण, वह यंत्र, वह डिवाइस जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है। वोल्ट मीटर होता है या इलेक्ट्रिक मोटर, गैल्वेनोमीटर या फिर इलेक्ट्रिक जनरेटर। बताओ भाई, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे क्या होगा सही जवाब। ऐसा कौन सा डिवाइस है भाई रे जो आपका विद्युत मोटर को, सॉरी विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है?
जल्दी से दें इसका सही जवाब, जल्दी से देंगे इसका सही जवाब। हाँ भाई, जल्दी से देंगे इसका सही जवाब। और क्लास को भाई लाइक करना ना भूलें, भाई क्लास को लाइक करना ना भूलें, लाइक भी करो यार, लाइक भी करो। कितनी मेहनत हो रही है आपके साथ में, थोड़ा सा बदले की भावना रखो, हल्की सी बदले की भावना रखेंगे। और इसका सही जवाब है आपका option number B, electric motor, विद्युत मोटर। सही जवाब क्या है आपका? विद्युत मोटर। अब विद्युत मोटर क्या करता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में। अब ये मान लो पंखा है, ये वही पंखा है जो आप सोच रहे हो, ठीक है भाई, ये वही पंखा है जो आप सोच रहे हो, ठीक है भाई, हैवेल्स का है ये, ठीक है। अब हम इसको क्या प्रोवाइड कराते हैं? इलेक्ट्रिक एनर्जी। और जैसी इलेक्ट्रिक एनर्जी हम इसको देते हैं ये रोटेट करने लगता है, और इसके रोटेशन से हमें क्या मिलेगी? हवा, उसको बोलेंगे मैकेनिकल एनर्जी। तो आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी किसमें बदल गई? Mechanical energy. क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक मोटर है, इसके अंदर एक मोटर है, उस मोटर को हम लोग क्या बोलते हैं? Electric motor. अरे बात समझ में आ रही है? इसके अंदर कौन सी मोटर लगी हुई है? इलेक्ट्रिक मोटर इसके अंदर लगी हुई है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, देखिए भाई नया सवाल है आपका, colour have highest division, division नहीं भाई डेविएशन, डिवीजन नहीं डेविएशन, ठीक है। ऐसा रंग जिसका विचलन सबसे ज्यादा होता है, रेड येलो ग्रीन वायलेट। बताओ भाई, कुएं के अंदर से भी आवाज आती है, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शानदार, बहुत ही बढ़िया, कुएं से भी आवाज आती है। बचपन में कहानी बड़ी होगी, बचपन में कहानी बड़ी होगी कि यहां से जब शेर जाता है, आवाज देता है, तो उसको अपनी आवाज भी सुनाई देती है और परछाई भी। तो यहां पर शेर को अपना रिफ्लेक्शन भी दिख रहा था और इको भी हो रहा था, और उस इको से ईगो पैदा हो गया था। उस शेर के अंदर इको से ईगो पैदा हो गया था, और जब उसको ईगो आया तो भैया ईगो के सामने तो मरना ही पड़ता है, जहां ईगो आएगा तो फिर मरना ही पड़ेगा। समझ में बात आ रही है? इसलिए यहां दूर रहे। चलिए भाई, तो सही जवाब है आपका वॉयलेट, बहुत बढ़िया। देखिए कैसे ये है आपका प्रिज्म, कोई भी लाइट रे आती है, इसको सीधा जाना चाहिए था, लेकिन ये अपने सेवन कलर्स में डिवाइड हो जाती है। कितने हैं? सात। और ये वाला पहला क्या है? रेड। तो this is red and this is violet. तो सबसे ज्यादा जो डेविएशन है वो आपका किसका है?
बैंगनी रंग का है। किसका है भैया? बैंगनी रंग का। तो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। सही बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? चलिए भाई नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखिए भाई नया सवाल क्या है आपका? नया सवाल है आपका lens use to reduce myopia defect in eye. ये कौन से वाले पिया हैं? ये हैं आपके मायोपिया। और मायोपिया को हिंदी में क्या बोलते हैं? निकट दृष्टि दोष। ठीक है भाई, अब हिंदी वालों, हिंदी वालों, हिंदी वालों ट्रिक सुनो, हिंदी वालों ट्रिक सुनो। अगर कहीं पर है नियर साइटेडनेस, अगर नियर साइटेडनेस है या फिर फार साइटेडनेस है, तो देखो फार और नियर, निकट और दूर, निकट और दूर। तो भैया सुनो, इसके लिए ट्रिक क्या है? ज्यादा अक्षर वाले के लिए ज्यादा अक्षर वाला कौन? कॉनकेव। कम अक्षर वाले के लिए कम अक्षर वाला कौन? कॉन्वेक्स। हिंदी वालों ये बात आपके लिए भी है, ये बात आपके लिए है। तो ज्यादा अक्षर वाले के लिए ज्यादा अक्षर वाला, कम अक्षर वाले के लिए कम अक्षर वाला। ठीक है भाई, ये है आपके लिए ट्रिक। तो यहां पर क्या आ रहा है? कौन से पिया है? मायोपिया, निकट दृष्टि दोष, यानी कि नियर साइटेडनेस, ज्यादा अक्षर है इसलिए कॉनकेव लेंस, इसलिए सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अरे स्क्रीनशॉट भी ले लो, मुफ्त में स्क्रीनशॉट भी ले लें, मुफ्त में स्क्रीनशॉट भी ले लें सभी लोग। ठीक है भैया, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ भाई, निकट तो ठीक है, बाकी फिर दोष है। बहुत बढ़िया। ये रोने वाले कौन लोग हैं? अरे यार इतने मेहनत करने पे भी आप लोग रोते हो, है? या फिर, या फिर ये मतलब क्या है ये? अरे खुश होने वाले भी होते हैं, इमोजीज सिर्फ रोने वाले ही मिलते हैं क्या आप लोगों को? चलिए भाई नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखिए भाई, rectifier is used to convert. Rectifier जो होता है इसका यूज किस बात के लिए किया जाता है? तो रेक्टिफायर का यूज किया जाता है वोल्टेज, क्या लिख दिया भाई ये, ये है भाई साहब वोल्टेज टू लो वोल्टेज, तो यहां पर लिखा जाएगा हाई वोल्टेज। ठीक है भाई, high voltage to low voltage. अरे वैभव नहीं है, ये है विभव। तो उच्च विभव को निम्न विभव में बदलता है, डीसी टू एसी करता है, एसी टू डीसी करता है, या low voltage to high voltage करता है। तो भैया जल्दी से दीजिए सही जवाब, जल्दी से बताएंगे क्या होगा सही जवाब। रेक्टिफायर, रेक्टिफायर, तो सुनो सुनो, जो रेक्टिफायर होता है, जो रेक्टिफायर होता है, जो रेक्टिफायर होता है, यह आपका डायोड से मिलकर बनता है। पहली बात, रेक्टिफायर डायोड से मिलकर के बनता है और चार डायोड मिलकर के रेक्टिफायर बनाते हैं। और ये आपका कहां पर मिलता है आपको? मोबाइल चार्जर में। अरे कहां मिलता है भाई ये? ये मिलता है आपको मोबाइल चार्जर में। मोबाइल चार्जर में क्यों? क्योंकि आपके पास में जो मोबाइल है, आपके पास में जो ये मोबाइल है नंबरिंग वाला, आपके पास में जो नंबरिंग वाला है, और दो चीजें हमेशा ध्यान रखो, हैशटैग यहां और स्टार यहां, ठीक है भाई। चलो, तो क्या होता है, ये इसकी जो बैटरी की क्षमता होती है वो होती है बहुत कम, यानी कि कितनी, कुछ मिली वोल्टेज होती है, कुछ मिली वोल्टेज होती है, ठीक है ना। 4000 एमएएच, मिली हेनरी कितनी छोटी होती है रे, बहुत छोटी। अब हम जो चार्ज करते हैं तो क्या देते हैं, एसी, लेकिन चार्जर में क्या लगा रहता है आपका, रेक्टिफायर या डायोड, जो एसी को डीसी में बदलता है, तब जाके आपका मोबाइल चार्जर होता है। और भैया मोबाइल ही नहीं, all electronic devices, all all electronic devices की बात हो रही है, ऑल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की बात हो रही है, आपके लैपटॉप की भी बात हो रही है, इसलिए सही जवाब होगा आपका AC to DC, AC to DC. अब सुन लो कुछ काम की बात है। तो भैया सुनो, पढ़े लिखे लोगों, अब मैं आपको कुछ काम की बातें भी बता देता हूं। अगर एसी को, अगर एसी को एसी में बदलता है तो वो है आपका ट्रांसफार्मर, वो है आपका ट्रांसफार्मर। एसी को डीसी में बदलता है रेक्टिफायर या डायोड, रेक्टिफायर या डायोड। और अगर डीसी को एसी में बदलता है वो है आपका इन्वर्टर, ठीक है भैया। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जिनको आप लोग लिख सकते हो, ठीक है भाई। चलिए अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। आ, रीत गर्ग कह रहे हैं सर जी इको में रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड होता है क्या? बिल्कुल, क्यों नहीं होगा। अरे आवाज जाएगी तभी तो वापस आएगी। और आपने देखा होगा, अगर देखो गांव में अक्सर कर ऐसा होता था, गांव में अक्सर कर ऐसा होता था, गांव की बातें, कुछ गांव की बातें, तो भाई देखो यहां पर वैसे जरूरत नहीं थी। गांव में क्या होता है कि जो मकान होते हैं वो एक दूसरे से चिपटे हुए होते हैं। अब यहां अगर रात में, बिल्कुल नाइट की मैं बात कर रहा हूं, नाइट की मैं बात कर रहा हूं, बिल्कुल एकदम शांत माहौल होता है, तो दूसरे के घर में इसमें भी वॉइस आ जाती है। अगर कोई लोग बात कर रहा है, अगर लोग बात कर रहे हैं, अगर अपने घर में लोग बात कर रहे हैं, रात को अगर बात कर रहे हैं और एकदम शांत माहौल है, तो आवाज आ जाएगी, क्योंकि जो वॉल है इसमें से जो आपकी वॉइस है, यानी कि जो साउंड वेव है, वह क्रॉस कर जाती है ड्यू टू रिफ्लेक्शन, ठीक है भाई। चलिए अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर।
नया सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा, सवाल नंबर 40। सवाल नंबर 40 है आपका language assemble in computer is. ठीक है भाई, अब देखिए नया सवाल, कंप्यूटर में उपयोग होने वाली भाषा है, कंप्यूटर में यूज होने वाली भाषा है इंग्लिश, हिंदी, बाइनरी या मैथमेटिकल। बताइए भाई। भाई बिल्कुल सही बात, देखो ये लोग हैं पढ़े लिखे, प्रियंका चौहान, देखो कितने कम लोग लाइक हैं, लाइक कर रहे हो भाई, लाइक तो करो भाई, लाइक तो करो, जल्दी से बताओ। और देखो मैं कितनी अच्छी अच्छी बातें बताता हूं आपको, है कि नहीं, कितनी बढ़िया बढ़िया बातें मैं आपको बता रहा हूं कि कम से कम लाइक तो मिले। देखिए आप लोग इतने कंजूस हो गए हो कि लाइक भी नहीं करते हो। आप लोग लाइक क्यों नहीं कर रहे हो भाई? अरे मेरी वीडियो को तो लाइक करो। हाँ भाई लाइक करो जल्दी से। चलो मैं आपको एक बात बता देता हूं, देखो कंप्यूटर में जो भाषा होती है वो होती है आपकी बाइनरी। क्या होती है? बाइनरी। और बाइनरी में सिर्फ बाइनरी का मतलब समझते हो? देखो बाइनरी का मतलब है द्वि आधारी, जिसका बेस दो होता है। बाइनरी का मतलब है जिसका बेस दो होता है, और बेस दो होने का मतलब है सिर्फ दो नंबर ही होंगे, एक होगा आपका जीरो और एक होगा आपका वन। लेकिन करंटली जो हमारी लैंग्वेज चल रही है, अगर करंटली जो हमारी लैंग्वेज चल रही है इन जनरल वे में, वो है हमारी दशमलव प्रणाली। कौन सी प्रणाली चल रही है भाई? कौन सा सिस्टम चल रहा है? दशमलव प्रणाली चल रही है, यानी कि कौन सी? डेसिमल सिस्टम। अभी जो सिस्टम चल रहा है हमारा वो कौन सा चल रहा है? Decimal system. डेसिमल सिस्टम का मतलब क्या है? दस शब्द। और ये दस शब्द कौन से हैं? जीरो वन टू थ्री नाइन तक। तो आपके मोबाइल में नंबर जीरो से लेकर नौ तक ही होते हैं। आपके मोबाइल में नंबर भी, ठीक है भाई, आपके जो मोबाइल मोबाइल है, कैलकुलेटर है, उसमें जो नंबर होते हैं वो जीरो से लेकर नौ तक ही होते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपका डेसिमल प्रणाली चल रहा है। ठीक है, अब सुनो, अगर आप कोई भी गाना चलाते हो, अगर आप कोई भी सॉन्ग चलाते हो और सॉन्ग आपका ये है, मान लीजिए ये आपका सॉन्ग है दिल तोड़ के हंसती हो मेरा, ठीक है ना भाई, मान लीजिए ये कोई सवाल है, अगर इस सवाल इस ये कोई ये सवाल नहीं भाई, ये गाना है, अगर आप इसको रिकॉर्ड करोगे तो ये आएगा आपका zero one zero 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 one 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 zero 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 one one zero zero, और जब इसका ग्राफ आएगा तो ये ऐसे करके जाएगा, ठीक है ना। तो मेरा कहने का मतलब क्या है कि कंप्यूटर नहीं समझता कि आप क्या बोल रहे हो, कंप्यूटर नहीं समझेगा कि आप क्या बोल रहे हो, कंप्यूटर समझेगा zero one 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 zero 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 one one zero zero one one zero, ठीक है ना। तो ये है आपकी कहानी। तो जब भी आप कोई भी गाना सुनते हो तो कंप्यूटर इस भाषा को इसमें बदलेगा, इसको बोलते हैं हम analogue to digital, A to D device, और फिर इसको इसमें बदलते हैं, ये होता है हमारा D to A, digital to analogue device. समझ में आ रही है? चलो भाई इसी बात पर लाइक ठोको। अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। सवाल नंबर इकतालीस। सवाल नंबर इकतालीस है आपका पीएच वैल्यू ऑफ ब्लड, जो रक्त होता है इसका ब्लड क्या होता है, ठीक है ना। तो रक्त का पीएच मान कितना होगा? 3.5, 7.4 या 12 या फिर 6.6।
अरे भैया जल्दी से बता दो क्या होगा इसका सही जवाब। हाँ भाई समझ रहे हो कि नहीं? हर कहानी के पीछे एक नया कॉन्सेप्ट होना चाहिए। अब बेकार की बातें बेकार में तो नहीं करेंगे, अगर कोई बात बोली जा रही है इसका मतलब है कि उसके पीछे कोई ना कोई कहानी छुपी हुई है, ठीक है ना। चलो भाई जल्दी से बताओ। तो सबसे पहली बात तो यह है कि जो ब्लड होता है ये आपका बेस होता है, ये आपका क्षार होता है, और जो आपका पीएच स्केल होता है ये आपका जीरो से चौदह होता है। सिंपल सी बात है। तो बीच में क्या जाएगा? सात, और जिसका सात होगा वो हो जाएगा आपका न्यूट्रल। सात से पहले हो जाएंगे आपके एसिड, एसिड बोले तो अम्ल, सात से ऊपर जाने पर हो जाएगा क्षार। तो भैया जो पिक्चरों में बोलते हैं ना मैं तेरा खून पी जाऊंगा, क्योंकि खून उसको खट्टा नहीं लगता है कि नहीं? खून उस राक्षस को ठंड क्या नहीं लग रहा है, खट्टा नहीं लग रहा। अगर साला खून भी खट्टा होता तो राक्षस भी मना करता कि भाई मुझे इसका खून नहीं पीना, ठीक है ना। अब वो पीने की बात क्यों कर रहा है? क्योंकि सात के नियरर है, पानी जैसा लगना चाहिए उसको, थोड़ा सा पानी जैसा लगेगा, इसलिए वो इंटरेस्ट से पी सकता है। इसलिए सही जवाब है आपका 7.4। 3.5 क्या, और ये तो बहुत ज्यादा क्षारीय हो जाएगा, बहुत ज्यादा बेसिक हो जाएगा, इसलिए वो नहीं। तो ये क्या है आपके गलत आंसर, सही जवाब है आपका बी 7.4, ठीक है ना। चलिए भाई अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, बताइए कौन होगा इसका सही जवाब। मोस्ट मैलिएबल मेटल is, कौन सी आघातवर्ध धातु है सबसे ज्यादा, प्लेटिनम, मैग्नीशियम, क्रोमियम या गोल्ड? जल्दी से बताओ क्या होगा सही जवाब, जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब, जल्दी से बताएंगे क्या होगा सही जवाब। और भैया लाइक करना ना भूलें, लाइक मुझे यार करना ही पड़ता है, ये भैया ये वाला सिंबल होता है लाइक का, ठीक है ना, तो लाइक करना ना भूलें, ठीक है। पहले लाइक कर दो फिर बात करेंगे, जल्दी से लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलो जल्दी से लाइक मारो। हाँ भाई तो लाइक तो करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। चलो गोल्ड, बहुत बढ़िया। अब देखो मोस्ट मेलिएबल का मतलब क्या है, मेलिएबल का मतलब क्या है, जिसमें से बहुत लंबा वायर बनाया जा सकता है। तो भैया अगर आपने पढ़ा हो कि एक तोला जो सोना होता है, एक तोला जो सोना होता है उसमें से एक किलोमीटर लंबा, एक किलोमीटर लेंथ का वायर बनाया जा सकता है, यानी मोस्ट मेलिएबल जो मेटल है वो होता है आपका गोल्ड। इसीलिए किसी भी प्रकार का कानों का, नाक का वगैरह वगैरह जो भी हम आभूषण बना लेते हैं, है कि नहीं, ये तो सब लोग जानते हैं, पढ़े लिखे लोग हो आप, है कि नहीं। चलिए भाई नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है भाई। चलो नया सवाल, नया सवाल है आपका आपके स्क्रीन पर ये, एक horse power is equals to, एक हॉर्स पावर जो होता है, अब हिंदी वालों आप ये मत कहना कि हॉर्स पावर को घोड़े की ताकत क्यों नहीं लिखा, उसको हॉर्स पावर ही बोलेंगे। वन एच पी, वन एच पी, ठीक है भाई, एक हजार वाट सात सौ छियालीस या तीन पॉइंट छह गुणा दस की पावर छह या वाट या फिर पांच सौ वाट। जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब, क्या होगा सही जवाब, जल्दी से दीजिए इसका जवाब। हाँ भाई जल्दी से जवाब दें, जल्दी से जवाब दें, ठीक है, जल्दी से जवाब दीजिए। तो हॉर्स पावर क्या होता है? एक हॉर्स पावर में 746 वाट होते हैं और एक किलो वाट में 10 की पावर 3 वाट होते हैं और एक किलो वाट आवर में 3.6 गुणा दस की पावर 6 जूल होती है। तो भैया ऊपर वाले दोनों तो आपको बताते हैं पावर के बारे में और नीचे वाला आपको बताता है एनर्जी के बारे में। किसके बारे में? एनर्जी के बारे में। ठीक है भाई, क्लियर। 756 नहीं होता। हिंदी में अश्वशक्ति, यार बिल्कुल सही बात है, अश्वशक्ति बोला जाता है, तो इतना तो जानते हो, हिंदी वाले निराश ना हो, ठीक है भाई। चलो नया सवाल, इसका आंसर पता चल गया आपको, 746 बाट, ठीक है ना, 746 बाट। चलो इसका आंसर बताइए, the unit of magnetic flux is, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? ये होता है चुंबकीय फ्लक्स फाई। फ्लक्स होता है किसी भी एरिया से निकलने वाली बहुत सारी लाइंस, बहुत सारी फील्ड लाइन जब किसी एरिया से निकलती हैं, this is the number of field lines passing through area, this is called flux. ठीक है भाई, तो वेवर, वेवर है ये, वेवर, ठीक है ना, टेस्ला, वाट या एम्पियर, जल्दी से बताओ क्या होगा सही जवाब। यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स, भैया फ्लक्स तो कौन कोई हिसाब, अरे टेस्ला वालों ध्यान से सुन लो, एलन मस्क के फैन हो रहे हो, हैं, एलन मस्क के फैन हो रहे हो आप भाई, इतना फैन नहीं होना है किसी का भी, ठीक है। इसका आंसर होगा वेवर। तो फ्लक्स का जो यूनिट है वो होता है आपका वेवर। और सुनो, सीजीएस में अगर इसका यूनिट पूछा जाएगा तो मैक्सवेल, समझ में आ रही है, मैक्सवेल। और ये वो वाला मैक्सवेल नहीं है जो छक्के मारता है, ये वो वाला मैक्सवेल है James Clerk Maxwell, James Clerk Maxwell है ये, ठीक है ना। चलो भाई, तो इसका आंसर क्या आएगा, वेवर। और टेस्ला किसका होता है, मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी का, मैं बता चुका हूं बहुत बार। वाट आपका पावर का होता है और एम्पियर आपका इलेक्ट्रिक करंट का होता है। समझ में आ रही है बात?
चलिए भाई नया सवाल, नया सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए भाई नया सवाल है आपका 45, the largest unit of distance is, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? पारसेक। अब हिंदी में पारसेक ही लिखा जाएगा। लाइट ईयर मतलब प्रकाश वर्ष, या फिर किलोमीटर, या फिर मिलीमीटर। बताओ कौन सा होगा सही जवाब? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया झांसी की रानी, बहुत बढ़िया। चलिए भाई अब बढ़े, बढ़ते हैं नए सवाल। भैया नए सवाल का आंसर भी दे दो। Largest unit of distance is, largest unit of distance is, largest unit of distance is, क्या होगा आंसर? आंसर नंबर एक या बी वाला। अरे कोई डी आंसर तो नहीं दे रहा, मिलीमीटर, कोई मिलीमीटर तो नहीं है। हाँ भाई बहुत बढ़िया, तो सही आंसर आएगा इसका ए, पारसेक। क्या आएगा? पारसेक। तो सबसे लार्जेस्ट जो डिस्टेंस होती है वह आपकी होती है पारसेक, ठीक है ना। एक पारसेक में थ्री पॉइंट समथिंग लाइट ईयर होते हैं, समथिंग, ठीक है, नॉट एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है, बट मुझे पता है कि ये बड़ी होती है, ठीक है भाई। चलो अब बढ़ते हैं नए सवाल की ओर। बहुत बढ़िया, ए आंसर आएगा इसका। कितने पढ़े लिखे लोग हैं, बहुत ही आनंद आ रहा है भाई पढ़ने में, है कि नहीं? चलिए आप लोगों का हो रहा है रिवीजन, वो भी फिजिक्स का, ठीक है। यस, स्मॉलेस्ट इन एमएम, बहुत बढ़िया भाई। Minimum temperature is possible in degree centigrade. Degree centigrade में निम्नतम संभावित मान है। हिंदी कितनी बढ़िया भाषा है कि नहीं? माइनस के दो सौ तिहत्तर, जीरो, माइनस के तीन सौ तिहत्तर या फिर सौ डिग्री सेंटीग्रेड निम्नतम पॉसिबल वैल्यू है। Minimum possible value of temperature in degree centigrade क्या होएगी बताइए जल्दी से, क्या होगा सही जवाब? हाँ भाई, अरे हंस रहे हो? हाँ भाई, ए आंसर, ए आंसर बहुत बढ़िया, बी आंसर भी आ रहा है, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। मल्लिका का आंसर ए आ रहा है, बहुत बढ़िया भाई। कुछ लोगों का आंसर सी भी आ रहा है, बहुत बढ़िया, उम्दा लोग हैं, बहुत बढ़िया। चलिए भैया, तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर ए। मैंने आप लोगों को बताया था ये डिग्री सेंटीग्रेड है, यहां पर डिग्री कितनी है हंड्रेड, ये है जीरो, और मिनिमम पॉसिबल आपकी माइनस के दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पांच डिग्री सेंटीग्रेड होती है। इससे नीचे पॉसिबल नहीं है, माइनस के दो सौ तिहत्तर से नीचे डिग्री सेंटीग्रेड में कोई भी टेम्परेचर पॉसिबल नहीं होता है। और अगर बात केल्विन की आती, अगर बात पढ़े लिखे लोगों, अगर बात केल्विन की आती तो ये तीन सौ तिहत्तर, ये आपका दो सौ तिहत्तर और ये होता आपका जीरो केल्विन, यानी कि केल्विन कभी भी नेगेटिव में नहीं होता है। समझ में आ रही है? हाँ। और अगर बात आती है फ़ारेनहाइट की तो मैक्सिमम वैल्यू दो सौ बारह, ये वाली वैल्यू बत्तीस और ये वाली होती माइनस के चार सौ उनसठ पॉइंट पांच।
आठ, समझ में आ रही है? इससे नीचे यहां पर नहीं होगी, ठीक है ना। मेरी बात समझ में आ रही है? मेरी बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया। ये बात समझ में आ रही है? ये ओके नहीं है, ये ओके नहीं है, ये है जीरो केल्विन, ओके नहीं है ये, ठीक है भाई। तो इसका आंसर आपको पता लग गया, ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। नया सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, देखिएगा। सवाल है आपका, in which condition total internal reflection is possible. ये है आपका टी आई आर, ठीक है भाई। किस अवस्था में पूर्ण आंतरिक परावर्तन जो है वह संभव होता है? ऑप्शन ए वायु से कांच में, आयु नहीं है ये वायु है, वायु से जल में या फिर कांच से जल में या फिर वायु से वायु में। जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब। हाँ भाई 47, 47 समझते हो, 47। हाँ भाई जल्दी से बताइए क्या होगा सही जवाब। A B C D option है आपके सामने, जल्दी से बताइएगा सही जवाब। हाँ भाई क्लास में लाइक करो, लाइक करो भाई, लाइक करो, है ना, लाइक करिए। अगर किसी कॉलेज में आपने आंदोलन किया नहीं किया, अगर कॉलेज में पढ़ाई की और आंदोलन नहीं किया तो भाई साहब कोई पढ़ाई नहीं करी आपने। हर चीज का अपना एक मजेदार होता है कि नहीं, बंद करो बंद करो, है कि नहीं। चलिए भाई, इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूं लाइक करो, लाइक करो, ठीक है ना। थोड़ी देर के लिए आंदोलन क्या है आपका, लाइक करो, लाइक करो। सुनो, तो मैंने आपसे बोला था कि टीआईआर की पॉसिबिलिटी होती है denser medium to rarer medium. अरे क्या होती है भाई, डेंसर से रेयरर में, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जब जब लाइट जाएगी तब तब आपका टीआईआर होगा। तो पहला क्या है, एयर टू ग्लास नहीं होगा, एयर टू वाटर नहीं होगा, ग्लास टू एयर, ये है आपका डेंसर, ये है आपका रेयरर, इसलिए सही जवाब क्या है आपका, सही, ये क्या है आपका रेयर टू रेयरर, ऊपर वाला क्या है रेयरर टू डेंसर, दूसरा भी क्या है रेयरर टू डेंसर, इसलिए ए बी डी आपके आंसर नहीं है। सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। समझ में आ रही है बात? हाँ भाई, लाइक करो, लाइक करो, बहुत बढ़िया। तो सही जवाब आएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए भाई नए सवाल की ओर। अरे कोई मेरा मित्र ऐसा तो नहीं है जिसको घबराहट हो रही हो? अरे कोई ऐसा है जिसको घबराहट हो रही हो, ये क्या हो रहा है, धक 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 ज्यादा हो रही हो कि मुझे धीरे धीरे पढ़ना है, ऐसा है कोई? नहीं होना चाहिए भाई। अब 31 तारीख आने वाली है, धक धक बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। नया सवाल, नया सवाल आपके स्क्रीन पर यह है, light waves are the example of, प्रकाश तरंगें जो हैं वह किसका उदाहरण है? ध्वनि तरंगों का, या फिर विद्युत चुंबकीय तरंगों का, या फिर परावैंगनी किरणों का, या फिर नन ऑफ एबव। जल्दी से बताइएगा। हाँ भाई, नो सर, बहुत बढ़िया आकांक्षा, बहुत बढ़िया भाई। हाँ भाई जल्दी से बताइए, बी आंसर। अरे सोच के बोल लो। हाँ भाई जल्दी से बताएं क्या होगा सही जवाब। बहुत बढ़िया, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी। नहीं नहीं हंड्रेड नहीं है भाई, कुछ लोग सी के साथ में भी जा रहे हैं। ठीक है भाई, चलो तो सही जवाब है आपका option number B, electromagnetic wave. क्योंकि जो लाइट वेव्स होती हैं ये भी आपकी वैक्यूम में ट्रेवल कर सकती हैं, आपकी विद्युत चुंबकीय तरंगें भी वैक्यूम में ट्रेवल कर सकती हैं, और आपकी जो लाइट वेव है ये एक स्पेशल टाइप होती है किसका, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का, विद्युत चुंबकीय तरंगों का। मेरी बात समझ में आ रही है भाई? लाइक करो, लाइक करो, 620 वालों। हाँ भाई लाइक देखने वाले तो ज्यादा है और आपके लाइक आ रहे हैं कम। और भाई ये अनलाइक वाला कौन है? पाप लगेगा अनलाइक वाले को, इतनी मेहनत के बाद में भी यार अनलाइक कर रहे हो है। ये दूसरे चैनल वाले मुझे लगता है भाई अनलाइक ना करें, अनलाइक करोगे तो फिर मैं अनलाइक जैसे ही पढ़ा दूंगा। चलो भाई चलिए ध्यान से देखें। चलिए नया सवाल आपके स्क्रीन पर। If the density of water will increase then what is the effect on the surface tension? किसी द्रव का घनत्व बढ़ाए जाने पर उसका जो पृष्ठ तनाव है उस पर क्या प्रभाव पड़ जाएगा? इंक्रीज यानी कि बढ़ जाएगा, डिक्रीज यानी कि घट जाएगा, समान रहेगा या नन ऑफ एबव। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, धन्यवाद धन्यवाद मनीष मेरे भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। <laughs> दूसरे चैनल वाले हैं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। हाँ भाई आंसर दो, क्या होगा इसका सही जवाब? If the density of water will increase then what is the effect on surface tension? क्या हो जाएगा? घट जाएगा। हाँ भाई, हाँ भाई आ गया। तो भाई सुनो, जब डेंसिटी बढ़ेगी तो सरफेस टेंशन बढ़ जाएगा, है कि नहीं? सरफेस टेंशन बढ़ जाएगा। इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। जितनी ज्यादा डेंसिटी होगी, जितनी ज्यादा डेंसिटी होगी उतना ही सरफेस टेंशन बढ़ जाएगा। जितना गाढ़ापन होगा सरफेस टेंशन उतना ही ज्यादा होगा, ठीक है ना? तो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना? चलिए एक बात एक्स्ट्रा बता देता हूं, एक्स्ट्रा बात यह है कि जब आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो सरफेस टेंशन घट जाएगा। ताप बढ़ाने पर सरफेस टेंशन घट जाएगा, क्योंकि ताप बढ़ाने पर डेंसिटी कम हो जाती है। ताप बढ़ाने पर डेंसिटी कम हो जाती है, डेंसिटी कम हो जाएगी तो सरफेस टेंशन भी कम हो जाएगा। ठीक है भैया, चलो नया सवाल और आज का अंतिम 50, पूरे 50। चलिए भाई, at which temperature the kinetic energy of gas will be zero? किस तापमान पर गैसों के अणुओं की गतिज ऊर्जा शून्य हो जाएगी? जीरो डिग्री पर, माइनस के तीन सौ तिहत्तर पर, या फिर भाई ये दो सौ तिहत्तर है, ठीक है, या फिर एक हजार केल्विन पर। बताइए किस टेम्परेचर पर गैसों की गतिज ऊर्जा जो है वह शून्य हो जाएगी? जीरो या माइनस के दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर सौ डिग्री, या फिर सौ केल्विन। जल्दी से बताइएगा। हाँ भाई जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताए क्या होगा सही जवाब। At which temperature the kinetic energy of gas will be zero? किस तापमान पर गैसों के अणुओं की गतिज ऊर्जा शून्य हो जाएगी? हाँ भाई, B answer, C answer, zero, zero वालों जल्दी से बताएंगे। चलिए तो भैया इसका सही जवाब है option number B, because at minus के दो सौ तिहत्तर there is no motion, there is no motion, all particles, all particles are in rest, all particle are in rest, सभी कण स्थिर होते हैं। सभी कण क्या होते हैं भाई? स्थिर होते हैं, इसीलिए स्थिर हो जाएंगे तो उनकी जो गतिज ऊर्जा है वह शून्य हो जाएगी। ये मान लीजिए, ये मान लीजिए पार्टिकल्स हैं, ये मान लीजिए छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, तो भैया ये रुक जाएंगे, ये रेस्ट पर होंगे, छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, ये रेस्ट पर होंगे जब आपका टेम्परेचर माइनस के दो सौ तिहत्तर होगा। और ये सबसे ज्यादा फास्ट फास्ट रेस्ट कब लगाएंगे? जब हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड होगा। तो यहां पर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हंड्रेड डिग्री पर, इसलिए पानी उबल जाता है, बॉयल हो जाता है। ठीक है भैया, तो आज का ये वाला ऑप्शन है, इसका ऑप्शन नंबर बी माइनस के दो सौ तिहत्तर। ठीक है भाई, आज के लिए इतना ही, बाकी मिलेंगे नई क्लास में नई एनर्जी के साथ में, इसी जोश के साथ में। सर हिंदी में ज्यादा समझ में आता है, विकास शर्मा, शर्मा जी बिल्कुल भी टेंशन ना लें। सर जी डिसलाइक वाला आ गया, हाँ भाई ये बात तो है, कोई मेरे साथ में, कोई तो है जो मेरे साथ में खेल रहा है, कोई तो है जो फिरकी ले रहा है कि नहीं, कोई बात नहीं। हाँ भाई उच्चारण कर रहे हैं, पता नहीं क्या बोल रहे हैं, आंसू शर्मा बोल रहे हैं कि सर जी उच्चारण कर रहे हो, उच्चारण कर रहे हो, किसको?
अच्छा अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं भाई आशु, ऐसी कोई बात नहीं भाई। अब तुम्हारे नाम में भी सार है तो मैं क्या करूं। Very nice session Gaura, thank you so much. And Mamta, Vikas, Vikas ऐसी बात नहीं है भाई, ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई भी बात नहीं। और हाँ एक बात सुन लो, अंतिम बात, अगर किसी को कोई भी सवाल समझना है, अगर किसी को कोई भी सवाल करना है, कोई सवाल समझ में नहीं आया है, तो क्लास के बाद में कमेंट सेक्शन में जरूर सवाल को मेंशन कर देना और आपको मिलता है वहां पर सही जवाब, ठीक है ना। और उसके बदले में आपको सिर्फ लाइक ही करना होता है, ठीक है भाई। चलिए तो आज हम क्लास को यहीं पर करेंगे समाप्त। बाकी मजा आया, बहुत बढ़िया। अरे मजा के साथ साथ पढ़ना भी है, सिर्फ मजा आया नहीं, सिर्फ पढ़ाई के साथ साथ मजा आया, ऐसे लिखो, ठीक है ना। चलिए तो आज के लिए यही, बाकी हम बात करेंगे नई क्लास में। So thank you very much, bye bye. और अगर किसी का कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन कर दो, वहां पर आपको मिलेगा सही जवाब। So thank you very much, bye bye, take care. मजे लेते रहिए, पढ़ते रहिए physics with Kaushal sir and Adhyayan Mantra. Thank you very much.